दोस्तो ताज महल बनाने वाले का हाथ क्यों काट दिया गया क्या ताज महल का निव लकड़ी से बनाया गया है क्या ताज महल बनाने वाले कारीगरों का हाथ भी कटा गया था या नहीं कटा गया था ताज महल के अंदर लाइट यानि की बिजली क्यों नहीं है दोस्तो इस वीडियो में हम पूरी जनकारी देने की कोशिश करेंगे दोस्तो यहाँ वीडियो पूरा देखने के बाद अगर आपको अच्छा लएगा तो वीडियो को लाइक कॉमेंट सेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं ताज महल के निव यानि की बेस के बारे में तो चारो तरब से मिली जनकारी के अनुसार ताज महल का बेस यानि की ताज महल के नीचे का निव लकडियों से बनाया गया है दरसल ताज महल के निव में 50 हुए हैं इस इमारत का पूरा बजन इन कुमों पर ही ठीका हुआ है ताज महल के निर्मार के वक्त इन कुमों में अबनुस और महोगनी की लकडियों के लठे डाले गए थे कुमों को इस तरह बनाया गया था कि यमनारती के पानी से इन्हें नमी मिलती रहे क्योंकि अबनुस तथा महोगनी की लकडि को जितना ही नमी मिलता है वो उतना ही मजबूत होते चला जाता है और किसी का कहना है कि यह पहले सिउजी का मंदिर हुआ करता था जिसे एक राजा परमारती देव ने चौथी सताबदी में बनवाया था इस महल के निर्मार में लगभग 20,000 मजदूरों ने काम किया था तो क्या साजहा ने इन सभी मजदूरों का हाथ कटवा दिया था तो दोस्तो इसका जबाब होगा नहीं दोस्तो इसका परमाड कितने तरह से दिया गया है कि साजहा ने मजदूरों का हाथ नहीं कटवाया था पहला परमाड यहा है कि अगर साजहा मजदूरों का हाथ कटवाया होता तो हाथों का कंकाल ताज महल के आसपास जरूर मिलता दूसरा प्रमार्ट अगर यहाँ बात सही होता तो किसी भी समकालिन किताबों में लिखा रहता लेकिन किसी भी किताबों में ऐसा नहीं पाया गया है तो जरा सोचिए दूसर अगर साजहा ने ताज़मोहल बनाने वाले मजदूरों का हाथ कटवा दिया होता तो क्या कोई मजदूर इन किलो में मोती मस्जजेत अधलाल किला जैसे मिमारतों में काम करता कभी नहीं करता दोस्तो इन सब बातों से यह साप जाइर होता है कि ताज महल बनाने वाले कारिकरों का हाथ नहीं काटा गया था दोस्तो इस वीडियो के बारे मैं आपको क्या कहना है मुझे कॉमेंट के मध्यम से जरूर बताए और हाँ वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कॉमेंट, सेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाए जानल को सब्सक्राइब dot辛-पैस जरे औरहों डर जानल झाल